दोस्तों, आज की जो कहानी है ये है तो छोटी लेकिन है बड़ी ही मज़ेदार। इसके लेखक हैं O Henry और कहानी का नाम है the whirligig of life, यानी जीवन का पहिया। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। Justice Venaja वाइडप अपने दफ्तर में दरवाजे के सामने बैठे चुरुट पी रहे थे। सामने Cumberland की पहाड़ियां दोपहर के कुहासे में नीली और भूरी दिखाई दे रही थीं। एक चितकबरी सी मुर्गी बस्ती की मुख्य सड़क पर यूं ही चूं चूं करती हुई अकड़कर चल रही थी। तभी सड़क पर किसी गाड़ी के चरमराते पहियों की आवाज़ सुनाई दी। फिर धूल का एक हल्का सा बादल आया और उसके पीछे Rensi Wilbro और उसकी पत्नी को लिए हुए एक बैलगाड़ी आई। वो गाड़ी जस्टिस के दफ्तर के दरवाजे पर आकर रुकी और उसमें से पति पत्नी दोनों नीचे उतरे। रेंसी करीब छह फुट लंबा, पीले भूरे रंग का दुबला पतला आदमी था जिसके बाल सुनहरे थे। उसकी पत्नी सफ़ेद रंग के कपड़े पहने हुए थी जिन पर जहां तहां नसवार के दाग नजर आ रहे थे। वो कुछ थकी हुई सी, अपनी अनजान इच्छाओं के भार से दबी हुई सी लग रही थी। उन लोगों को वहां देखकर अपने पद की मर्यादा की रक्षा करने के लिए जस्टिस महोदय ने अपने जूते पहन लिए और उन्हें अंदर आने को कहा। अंदर आते ही महिला ने कहा, हम दोनों तलाक चाहते हैं। रेंसी ने भी सहमति में सिर हिलाते हुए कहा, जी हाँ, तलाक। अब हम दोनों साथ साथ नहीं रह सकते। जब एक आदमी और एक औरत एक दूसरे का ध्यान रखते हों तब तो इन पहाड़ों में जीवन काफ़ी आकर्षक लगता है, लेकिन जब कोई औरत जंगली बिल्ली की तरह से गुर्राती रहती हो, रात दिन सिर के ऊपर चिकचिक करती हो, तो उसके साथ रहना किसी भी इंसान के वश की बात नहीं है। औरत ने इस बात पर जरा सी भी नाराजगी न दिखाते हुए कहा, अजी हाँ, और ये भी सच है कि जब आदमी बेकार का कीड़ा हो, दारू बनाने वाले निकम्मों के साथ घूमता हो, सारा दिन शराब पीकर पड़ा रहता हो और भूखे शिकारी कुत्तों को पालकर उनके गिरोह से मासूम लोगों को तंग करता हो, तो ऐसे आदमी के साथ कोई औरत भला कैसे रह सकती है? रेंसी की तरफ से तुरंत पलटवार हुआ। और जब औरत बात बात पर देगचियां फेंक देती हो, उबलता हुआ पानी Cumberland के सबसे बढ़िया कुत्तों पर डाल देती हो, आदमी के खाने लायक खाना तक ना पका सकती हो और बिना किसी कसूर के इल्ज़ाम लगा लगाकर रात रात भर उसे सोने ना देती हो, तो कोई ऐसी औरत के साथ कैसे रह सकता है भला? पत्नी भी कहाँ पीछे रहने वाली थी। अजी हाँ, जब वो पैसे मांगने वालों से हमेशा झगड़ा करता हो, सारे पहाड़ी इलाके में नालायक आदमी होने की बदनामी कमा चुका हो, तो वो रात को चैन से कैसे सो सकता है? जस्टिस महोदय अपने कर्तव्य का पालन करने के लिए सक्रिय हो गए। वो उन दोनों की ये बकवास और ज़्यादा सुनने के मूड में नहीं थे। उन्होंने एक कुर्सी और एक स्टूल उन दोनों को बैठने के लिए दिया। फिर कानून की किताब को टेबल पर रखा और उसकी छानबीन करने लगे। अपने चश्मे को पोंछा और स्याही की दवात को दूर उठाकर रख दिया। फिर उन्होंने कहा, देखो भाई, जहां तक इस कोर्ट के अधिकारों का संबंध है, कानून की धाराएं तलाक जैसे विषयों पर कुछ नहीं कहती, लेकिन अगर दो इंसानों में ज़रा भी ना बनती हो तो फिर ऐसे में साथ रहने से कोई फ़ायदा नहीं। अगर एक जस्टिस ऑफ द पीस दो प्राणियों को शादी के बंधन में बांध सकता है तो वो उन्हें तलाक दिलवाने का भी हक रखता है। ये कोर्ट तलाक का आदेश देगा और सुप्रीम कोर्ट द्वारा इसे मंजूर करने के निर्णय का पालन करेगा। समझ गए? और हाँ, इस कोर्ट में तलाक की फीस पाँच डॉलर है। Rensi Wilbro ने अपनी जेब से एक तंबाकू की थैली निकाली, उसमें से पाँच डॉलर का एक नोट निकालकर टेबल पर रख दिया और बोला, इसके लिए मैंने लोमड़ी के फर और हिरन की खालें बेची हैं साहब। मेरी सारी जमा पूंजी बस यही है, ले लीजिए। न्यायाधीश महोदय ने अपने चेहरे के भावों में कोई बदलाव लाए बिना वो नोट अपने कोट की जेब में खिसका लिया। फिर एक लंबे से कागज़ के आधे हिस्से में उन्होंने बड़ी ही शारीरिक और मानसिक मेहनत के बाद वो आदेश लिखा और बाकी के आधे हिस्से पर उसकी नकल लिखी। फिर Rensi Wilbro और उसकी पत्नी ने उस तलाकनामे की वो इबारत सुनी जो उन्हें हमेशा के लिए एक दूसरे से मुक्त कर देने वाला था। जज महोदय ने उन्हें पढ़कर सुनाया। हर खास और आम को इत्तला की जाती है कि Rensi Wilbro और उसकी पत्नी अरीला विल्ब्रो आज की तारीख में मेरे सामने हाजिर हुए और उन्होंने अपने होशो हवास में ये प्रतिज्ञा की कि आज से वो एक दूसरे को ना प्यार करेंगे ना इज्जत देंगे, ना भले के लिए ना बुरे के लिए एक दूसरे का कहना नहीं मानेंगे और राज्य की शांति और महत्ता के लिए तलाक के आदेश का पालन करेंगे और इसमें कोई चूक नहीं होगी। भगवान उनकी मदद करे। पाइडमोंट गांव, Tennessee state, justice of the peace Venaja Widep. जज महोदय ये इकरारनामा रेंसी के हाथ में देने ही वाले थे कि अचानक अरीला की आवाज़ ने उन्हें इस काम से रोक दिया। दोनों ही पुरुष उसकी तरफ देखने लगे। दोनों की नीरस मर्दानगी को एक औरत की अचानक और अप्रत्याशित बात का सामना करना पड़ा। अरीला ने कहा, जज साहब, इस आदमी को अभी से ये कागज मत देना, अभी सब कुछ तय नहीं हुआ है। अपनी बीवी के पास एक कौड़ी भी ना छोड़कर तलाक दे देने का ये कौन सा तरीका है भाई? मैं तलाक के बाद हॉकबैक पहाड़ी पर अपने भाई के घर जाने का सोच रही हूँ, तो उसके लिए मुझे एक जोड़ी जूते, नसवार और कुछ दूसरी चीज़ें भी चाहिए। अगर रेंसी तलाक देने की हिम्मत रखता है तो उसे मेरे भरण पोषण के लिए भी पैसे देने पड़ेंगे। Rensi Wilbro अपनी पत्नी की ये बात सुनकर हक्का बक्का सा रह गया। ये भरण पोषण की बात की तो उनके बीच कभी चर्चा ही नहीं हुई थी। ये औरतें भी ना हमेशा अप्रत्याशित और घबरा देने वाले मसले खड़े कर देती हैं। जज को ये बात सुनकर लगा कि औरत की आपत्ति एकदम वाजिब है और कानून के द्वारा ध्यान देने लायक है। हालांकि राज्य के नियम भरण पोषण की रकम के बारे में कुछ नहीं कहते, लेकिन जज महोदय को ये साफ दिखाई दे रहा था कि औरत के पैरों में जूते नहीं थे और हॉकबैक पहाड़ी की पगडंडी एकदम ढलवां और पथरीली थी।
उन्होंने अधिकार भरे स्वर में कहा, तो अरीला विल्ब्रो, तुम भरण पोषण के लिए इस मामले में कितना रुपया वाजिब और काफ़ी समझती हो? अरीला ने जवाब दिया, मेरे जूतों और दूसरी चीज़ों के लिए कम से कम पाँच डॉलर तो चाहिए ही। ये कोई बड़ी रकम नहीं है। इतने पैसों में मैं अपने भाई के घर तक पहुंच जाऊंगी। जज सहमत होते हुए बोले, हाँ, ये रकम अनुचित तो बिल्कुल नहीं है। तो Rensi Wilbro, कोर्ट तुम्हें आदेश देता है कि तलाक स्वीकार करने से पहले तुम्हें अपनी पत्नी को पाँच डॉलर देने होंगे। रेंसी ने एक गहरी सांस छोड़ते हुए कहा, मेरे पास अब पैसे कहाँ हैं? जो कुछ थे वो तो मैंने पहले ही दे दिए आपको। अपने चश्मे के ऊपर से रेंसी पर एक कठोर नज़र डालते हुए जज ने कहा, ये रकम तो तुम्हें देनी ही होगी, वरना तुम्हारे ऊपर कोर्ट का ऑर्डर ना मानने का केस चलाया जाएगा। रेंसी थोड़ा ढीला पड़ते हुए बोला, अगर आप मुझे कल तक का समय दें तो मैं किसी से मांग कर या छीन कर इतना पैसा ला सकता हूँ। मैं सच कहता हूँ जज साहब, मुझे ये रकम देने के बारे में पता तक नहीं था। जज ने कहा, ठीक है, फिर कल तक के लिए मामला मुलतवी किया जाता है। कल तुम यहाँ आकर पहले कोर्ट के आदेश का पालन करोगे, फिर मैं तलाक का आदेश जारी करूंगा। इतना कहकर जज महोदय फिर से दरवाजे के सामने जाकर बैठ गए और अपने जूतों के फीते ढीले करने लगे। रेंसी ने तय किया, हमें यहीं जीवा अंकल के यहाँ रात बितानी चाहिए। गाड़ी की एक तरफ से वो चढ़ा और दूसरी तरफ से अरीला। फिर बैलगाड़ी धीरे धीरे रास्ते पर सरकने लगी। उनके जाते ही जज महोदय फिर से अपना चुरुट पीने लगे। दोपहर के बाद उनका वीकली अखबार आ गया और वो उसे शाम होने तक, जब तक कि अक्षर धुंधले ना दिखाई पड़ने लगे, पढ़ते रहे। फिर उन्होंने चर्बी की मोमबत्ती जलाकर अपनी मेज़ पर रख ली और चांद उगने तक फिर से पढ़ते रहे ताकि खाना खाने का टाइम हो जाए। वो चिनार के पेड़ों की कतार के पास वाली ढलान पर एक दो कमरों वाले लकड़ी के मकान में रहते थे। जब खाने का वक्त हुआ तो वो घर की तरफ चल दिए और लॉरेल की झाड़ियों के पास से गुजरे। अचानक झाड़ियों में से एक आदमी की काली परछाई निकली और उनके सीने पर बंदूक तानकर खड़ी हो गई। उसके माथे का टोप नीचे झुका हुआ था और उसने अपने चेहरे को कपड़े से ढक रखा था। उस आदमी ने कहा, चुपचाप जो कुछ भी है मेरे हवाले कर दो, नहीं तो पिस्तौल का घोड़ा दबा दूंगा। घबराए हुए जज महोदय ने कोट की जेब में ठूंसा वो पाँच डॉलर का नोट निकालकर उसकी तरफ बढ़ा दिया और बोले, मेरे पास तो ये पाँच डॉलर ही हैं, ये लो। उस काली परछाई ने अब अगला ऑर्डर दिया, इसे गोल करके बंदूक की नली में खोस दो, जल्दी करो। कांपती उंगलियों से जज ने नोट को गोल गोल मोड़ा और बंदूक की नली में ठूंस दिया। डाकू बोला, अब सीधे अपने घर जाओ, मुड़कर देखना भी मत। जज बीच में कहीं पर भी नहीं रुके और ना ही उन्होंने मुड़कर देखा। दूसरे दिन Rensi Wilbro की बैलगाड़ी कोर्ट के आगे आकर फिर से रुकी। इस बार जज महोदय अपने जूते पहले से ही पहने हुए थे क्योंकि उन्हें मालूम था कि फरियादी आने वाले होंगे। Rensi Wilbro ने जज की उपस्थिति में पाँच डॉलर का नोट अपनी पत्नी के हाथ में रख दिया।
जज ने बड़े ही गौर से उस नोट को देखा। वो नोट उनको कुछ ऐसा लगा जैसे उसे बंदूक की नली में खोसने के लिए मोड़ा तोड़ा गया हो, बल्कि यूं लगा कि खोसा ही गया हो। फिर उन्होंने अपने मन को समझाया कि दूसरे नोट भी शायद इस तरह से मोड़े जा सकते हैं। उन्होंने दोनों को तलाक का ऑर्डर सौंप दिया। कुछ देर दोनों अपनी आज़ादी के परवाने को हाथों से मोड़ते हुए अजीब सी खामोशी के साथ खड़े रहे। फिर औरत ने विवश दृष्टि से थोड़ा लजाते हुए रेंसी की तरफ देखा और बोली, मेरे ख्याल से तुम इस बैलगाड़ी से वापस घर ही जाओगे ना? तो सुनो, किचन में ताक के ऊपर डिब्बे में रोटी रखी है और वहीं नीचे भुनी हुई मछली प्लेट से ढकी रखी है ताकि कुत्ते उसे ना खा सकें। वो जाकर खा लेना और रात में घड़ी में चाबी देना मत भूलना। रेंसी ने लापरवाही दिखाते हुए कहा, तुम तो अपने भाई के घर जा रही हो ना? हाँ, उम्मीद है रात होने से पहले पहुंच जाऊंगी। मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि वो लोग मुझे देखकर खुश नहीं होंगे, लेकिन मैं अब और जाऊं भी तो कहाँ? मेरे लिए दूसरी और कोई जगह है भी तो नहीं। खैर, रास्ता बहुत ख़राब है, मेरे ख्याल से अब मुझे निकल जाना चाहिए। इजाज़त दो रेंसी, ताकि मैं तुम्हें अलविदा कह सकूं। रेंसी ने लुटे हुए से स्वर में कहा, मैंने तो आज तक कोई ऐसा नीच इंसान नहीं देखा जो जाने वाले को अलविदा ना कहे, लेकिन अगर कोई बिना सुने ही जाना चाहता हो तो कोई क्या करे फिर। अरीला चुप खड़ी रही। उसने तलाक का आज्ञा पत्र और पाँच डॉलर का नोट अपने ब्लाउज में खोंस लिए। फिर बोली, अच्छा रेंसी, आज रात को कमरे में तुम्हें अकेलापन तो ज़रूर महसूस होगा, है ना? Rensi Wilbro बिना कुछ बोले सामने पहाड़ी की तरफ देखता रहा। उसने पलटकर अरीला की तरफ नहीं देखा। फिर बोला, हाँ, सूनापन तो बहुत होगा, लेकिन जब कोई पागल हो जाए और तलाक लेने पर उतारू ही हो जाए तो फिर उन्हें कौन रोक सकता है भला। लकड़ी के स्टूल की तरफ देखते हुए अरीला ने जवाब दिया, और जब लोग अपने घर में रहने ही नहीं देना चाहें तो फिर किसी के पास तलाक लेने के अलावा और चारा भी क्या होता है। तुम्हें किसने मना किया रहने से अरीला? हाँ ठीक है, मना नहीं किया तो किसी ने रहने के लिए कहा भी तो नहीं रेंसी। मेरे ख्याल से अब मुझे चल ही देना चाहिए। अरीला मुड़ी और पीछे से रेंसी ने कहा, मैं उस पुरानी घड़ी में चाबी नहीं लगाऊंगा। अरीला पलटी और बोली, तो तुम्हारा मतलब है मैं तुम्हारे साथ गाड़ी में चलकर उस घड़ी में चाबी दूं? रेंसी अपनी बेचैनी को छिपाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसने अपना बड़ा सा हाथ आगे बढ़ाकर अरीला के पतले गोरे हाथ को पकड़ लिया। औरत की पवित्र आत्मा की आभा उसके सूने चेहरे पर चमक सी उठी। रेंसी ने धीमे स्वर में कहा, वो शिकारी कुत्ते अब कभी तुमको तंग नहीं करेंगे। मुझे एहसास हो रहा है कि मैं वाकई तुम्हारे साथ ज़्यादती कर रहा था। मेरी प्यारी अरीला, उस घड़ी में चाबी तुम ही दे सकती हो बस। अरीला भी फुसफुसाते हुए बोली, उस कमरे में तुम्हारे साथ मेरे दिल की धड़कन भी गूंजती है रेंसी। अब मैं कभी पागलपन नहीं करूंगी। मेरे ख्याल से अब हमें जल्दी चलना चाहिए ताकि सूरज डूबने से पहले घर पहुंच जाएं।
न्यायाधीश की वहां मौजूदगी से बेखबर वो दोनों जैसे ही दरवाजे की तरफ बढ़े, न्यायाधीश ने उन्हें बीच में ही रोक दिया। रुक जाओ दोनों, टेनेसी स्टेट की सरकार के नाम पर मैं तुम्हें कानून और न्याय का उल्लंघन करने से रोक सकता हूं। ये कोर्ट दो प्रेमी दिलों की गलतफहमी और गुस्से के बादल हटते हुए देखकर बहुत खुश और राजी है, लेकिन कोर्ट को राज्य की नैतिकता और महत्ता की रक्षा करने का कर्तव्य भी पूरा करना पड़ता है। ये कोर्ट तुम्हें इस बात की याद दिलाता है कि तुम दोनों अब पति पत्नी नहीं हो, बल्कि नियम और कानून के अनुसार तलाक ले चुके हो। इसलिए तुम दोनों को विवाहित आदमियों की सुविधाएं और फायदे नहीं मिल सकते। अरीला ने रेंसी की बांह कसकर पकड़ ली और बोली, क्या आपकी बात का ये मतलब है कि मैं अपने पति को उस टाइम खो दूं जब हम अभी अभी जीवन का सबक पढ़कर चुके हैं? न्यायाधीश उसकी बात पर ध्यान दिए बिना अपनी ही रौ में कहते रहे, इस तरह से तुम्हें साथ रहने का अधिकार नहीं मिल सकता, लेकिन कोर्ट तलाक द्वारा बनाया गया ये बंधन हटाने के लिए भी तैयार है। विवाह की पवित्र रस्म को अदा करने के लिए और अपनी इच्छा से विवाहित जीवन का उपभोग करने में सहयोग करने के लिए न्यायालय पूरी तरह से तैयार है, लेकिन ये कार्यवाही पूरी करने के लिए तुम्हें पाँच डॉलर की फीस देनी होगी। अरीला जज की बातों का मतलब एक ही पल में समझ गई। उसने फुर्ती से अपने ब्लाउज से वो पाँच डॉलर का नोट निकाला और अगले ही पल किसी उन्मुक्त कबूतर की तरह वो नोट न्यायाधीश की टेबल पर उड़कर पहुंच गया। अरीला के गोरे गाल लाल हो उठे और वो रेंसी के हाथों में हाथ डाले उन्हें फिर से शादी के बंधन में बांधने वाले शब्दों को सुनती रही। फिर रेंसी उसे बाहर तक लाया और वो दोनों साथ साथ गाड़ी में बैठ गए। बैलगाड़ी एक बार फिर से घूमी और पहाड़ों की तरफ चल पड़ी। जस्टिस महोदय फिर से अपने दरवाजे के सामने आकर बैठ गए और उन्होंने अपने जूते खोल दिए। एक बार फिर उन्होंने कोट की जेब में पड़े उस नोट को सहलाया। एक बार फिर उन्होंने अपना चुरुट सुलगाया और एक बार फिर वो चितकबरी मुर्गी सड़क पर चूं चूं करती हुई, अकड़ती हुई चल पड़ी। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर जाहिर करें और वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।